साथियों एक समय था जब लोगों ने ये मांग दिया था कि सरकार किसी भी आये लेकिन देश का कुछ नहीं हो पाएगा निराशा ही निराशा थी आज देश का एक एक जन गर्व से ये कह रहा है कि देश बदल रहा है तेजी से आगे बढ़ रहा है आज दुनिया के सामने एक ऐसा भारत है जो बिना किसी डर या दबाव के अपने हीतों के लिए अडिग रहता है जब पूरी दुनिया दो विरोधी दुरों में बटी हो तब भारत को एक ऐसे देश के रूपे देखा जा रहा है जो द्रड़ता के साथ मानवता की बात कर सकता है हमारी सरकार राष्टिय हितों को सर्वों पर ही रखते हुए काम कर रही है आज देश के पास नीतियां भी है नियत भी है आज देश के पास निर्ण शक्ति भी है और निश्चय शक्ति भी है इसलिए आज हम लक्ष तै कर रहे हैं उन्हें पूरा भी कर रहे हैं आपने भी देखा है कुछ समय पहले ही देश ने चार सो बिलियन डॉलर याने तीस लाग करोर रुपिय से भी जादा के उपादों के एक्सपोर्ट का टार्गेट पूरा किया है कोरोना के इस समय में इतना बड़ा लक्ष हासिल करना भारत के सामर्थ को दिखाता है कोरोना के खिलाब लड़ाई को भारत अपने संसाधनों से लड़ रहा है लगाता जीतने का प्रयास कर रहा है आज भारत एक सो असी करोड़ से ज्यादा वैक्सिन डोज देने वाला देश है आज पूरी दुनिया देख रही है कि इतने मुश्किल समय में भारत असी करोड़ गरिवों वंचितों को मुप्त राशन दे रहा है सो साल के इस सबसे बड़े संकट में गरीब को भुखा ना सोना पड़े इसके लिए केंद्र सरकार करीब करीब साड़े तीन लाग करोड रुपिय खर्च कर रही है बीते वर्षों में देश लिए देखा कि जिस तरह अपने नागरिकों का जीवन आसान बनाना भाजपास सरकारों की डबल इंजिन की सरकारों की प्रात्विक्ता रही है गरीबों को पक्के घर से लेकर सोचाले के निर्मान तक आईश्मान भारत योजना से लेकर उजवला तक हर गर जल से लेकर हर गरीब को बैंक खाते तक ऐसे कितने ही काम हुए है जिनकी चर्चा अगर मैं करना शुरू करूँ तो शायद कई घंटे निकल जाएंगे सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ हम सबका विश्वास प्राप्त कर रहे हैं कि देश के विकास के लिए कि दिन रात महनत कर रहे हैं झाल झाल